आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं vasu uva face cream के बारे में। ये क्या है, इसमें क्या-क्या ऐसे ingredients होते हैं, इसको हम कहाँ-कहाँ यूज़ कर सकते हैं, इसको हमको कैसे यूज़ करना है, इसकी MRP क्या है, कितनी क्वांटिटी में हमको ये मिलेगा और इसको हम कहाँ-कहाँ से परचेज़ कर सकते हैं। तो पूरा डिटेल्ड explanation इस वीडियो में देने वाला हूँ। वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखिए। तो अब बात करते हैं vasu uva face cream क्या है। तो यह एक आयुर्वेदिक औषधि है जो कि हमारी ट्रेडिशनल ब्यूटी रेसिपीज़ रहती थी, जैसे कि कुमकुमादि तेल हो गया, एलोवेरा हो गया, वीट जर्म ऑयल हो गया, हल्दी हो गया। सो इन सब हर्ब्स को डाल के बनाया जाता है। यह बहुत ही हल्का रहता है और चिपचिपा नहीं रहता है, जिस वजह से इसको हर एक त्वचा पर हम लोग यूज़ कर सकते हैं। ये जैसे कि हमारे चेहरे पे पिंपल्स हो गए या फिर दाग धब्बे हो गए, और चेहरे को थोड़ा निखारने में हेल्प करता है और जो आपकी जो भी फेस में जो स्किन प्रॉब्लम्स रहते हैं उनको भी कम करने में हेल्प करता है। अब हम बात करेंगे कि इसमें ऐसे कौन-कौन से ingredients रहते हैं जिस वजह से ये इतना असरदार रहता है। तो इसमें रहता है कुमकुमादि तैला, हरिद्रा, यष्टि मधु, वीट जर्म ऑयल, द्राक्षा, एलोवेरा, नीम, तुलसी, यष्टि मधु, सारीवा, मंजिष्ठा और क्रीम बेस और कुछ प्रिजर्वेटिव्स मिलाए जाते हैं, तब जाके ये क्रीम बनता है। अब हम बात करते हैं कि इसको हम कहाँ-कहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो इसको अगर आपके चेहरे पे अगर आपको पिंपल्स या फिर जिसको acne भी बोलते हैं वो हुआ रहेगा, या फिर चेहरे पे कुछ दाग रहेंगे, या फिर डार्क स्पॉट जो रहते हैं बड़े-बड़े धब्बे पड़ जाते हैं, या फिर आपकी स्किन dull हो रही है उसमें झुर्रियाँ पड़ रही हैं, या फिर आपकी आँखों के नीचे काले-काले दाग हो रहे हैं, या फिर धूप में ज़्यादा काम करने के कारण आपका स्किन एकदम dull हो गया है, थोड़ा सांवला हो गया है, तो ऐसी कंडीशंस में आप इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर आपका नेचुरल कलर जो है वो भी अगर dull पड़ गया है तो उसे भी निखारने के लिए ये क्रीम जो है बहुत ही हेल्पफुल रहता है। मैं यहाँ पे स्पेशल नोट देकर मेंशन करना चाहूँगा कि ये जो क्रीम है किसी भी व्यक्ति का अगर जन्म से ही जो कलर है सांवला है या फिर काला है तो उस व्यक्ति को गोरा करने के लिए कतई ये क्रीम यूज़फुल नहीं है। जैसे कि मैंने बहुत सारे जो दूसरे यूट्यूब वीडियोस हैं उनको देखा है, तो ये बहुत ही गलत है, ऐसा ये क्रीम नहीं करती है। ये क्रीम जो है नेचुरल कंडीशन जो है अपनी स्किन की थोड़ा सफ़ेद है या फिर पहले से ही अच्छा है, लेकिन कुछ इन्वायरमेंटल कंडीशंस की वजह से, जैसे कि आपका काम करना हो गया या आप धूप में ज़्यादा घूम रहे हैं, या फिर लाइफस्टाइल इश्यूज़ की वजह से, मतलब आप अपने जो स्किन है उसको बराबर टाइम से साफ़ नहीं करते हैं, उसको स्वच्छ नहीं रखते हैं, अगर ऐसी कंडीशंस की वजह से अगर आपका कलर सांवला हो रहा है या फिर काला हो रहा है तो ऐसी कंडीशंस को ठीक करने के लिए और आपके स्किन के कॉम्प्लेक्शन को वापस से आपको दिलाने के लिए, नेचुरल टोन जो है आपका उसको वापस से मेंटेन करने के लिए, आपकी नेचुरल स्किन का जो रंग है उसको वापस से आपको दिलाने में ये यूज़ होता है, ना कि जिस व्यक्ति का रंग काला है उसको गोरा करने के लिए। कोई भी क्रीम है किसी भी काले व्यक्ति को गोरा नहीं करती है, ये आप लोगों को स्पेशली मेंशन करनी है, ये बात नोट करना है आपको, ये बात। अब मैं बात करूँगा इसको यूज़ कैसे करना है। तो सबसे पहले आप अपने चेहरे को जो है गुनगुने पानी से धो लीजिए, उसको तौलिए से अच्छे से साफ़ कर लीजिए। उसके बाद इस क्रीम को जो है अपने चेहरे पे या फिर आपके गले के आसपास जो है दिन में एक से दो बार अच्छी तरह से लगाना है। अच्छे रिजल्ट्स के लिए इस क्रीम को हम रेगुलरली भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर आपके जो आयुर्वेदिक डॉक्टर हैं आपको जिस हिसाब से इसको यूज़ करने को कह रहे हैं उस तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे कि इसकी MRP कितनी है और आपको ये कितनी क्वांटिटी में मिलने वाला है। तो इसकी जो MRP है वो है नाइन्टी फाइव रुपीज़ और आपको ये तीस ग्राम में मिलेगा। सो, अब हम बात करेंगे इसकी अवेलेबिलिटी के बारे में, मतलब ये कहाँ कहाँ से आप इसको ख़रीद सकते हैं। तो इस क्रीम को आप अपने नज़दीकी जो भी आयुर्वेदिक मेडिकल स्टोर है या फिर आयुर्वेदिक मेडिकल सेंटर है या फिर आयुर्वेदिक फार्मेसी है, वहाँ से आप इसको ख़रीद सकते हैं। या फिर ऑनलाइन अगर आपको मंगाना है तो इस क्रीम को आप ऑनलाइन जो फार्मेसीज़ हैं जैसे कि वन एम जी हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, अमेज़न हो गया या फिर आयुर सेंट्रल हो गया, तो वहाँ से भी आप इसको मंगवा सकते हैं। आशा करता हूँ vasu uva face cream के बारे में जितनी भी जानकारी मैंने इस वीडियो में आपको दी है आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर आप आगे भी इसी तरह के वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ये वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो इसे लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मिलेंगे अगले वीडियो में एक नए विषय के साथ। टिल then take care, धन्यवाद।